नमस्कार दोस्तों, मैं अनिल एक बार फिर हाजिर हुआ हूं आपके सामने एक और नई वीडियो के साथ। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं HD 2967 गेहूं की वैरायटी के बारे में, जो काफ़ी फेमस किस्म है, आप सभी जानते भी होंगे। तो उसकी जो डिटेल्स हैं हम इस वीडियो में साझा करेंगे। तो वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको जानकारी दे दूंगा, अगर आप इस वीडियो को यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो सबसे पहले तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो घंटे का बटन है उसको दबा लीजिए। अगर आप Facebook पेज पर इस वीडियो को देख रहे हैं तो जो Facebook पेज है हमारा उसको फॉलो कर लीजिए और जो पेज का जो लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। तो चलिए किसान भाई वीडियो को शुरू कर लेते हैं। शुरुआत कर लेते हैं इसकी ऊंचाई से। तो जो HD 2967 की ऊंचाई है वो 101 सेंटीमीटर या 102 सेंटीमीटर जो है जो आमतौर पर देखने को मिलती है। इसके पकने के समय की बात करें तो एक सौ बावन से लेकर के एक सौ सत्तावन दिन का, एक सौ छप्पन दिन का समय जो है ये पूरी पककर तैयार होने में वैरायटी लेती है। उत्पादन की अगर हम इसकी बात करते हैं तो 21 क्विंटल से ऊपर यानी कि 22, 23 या 24 क्विंटल तक या 25 क्विंटल तक भी इसका उत्पादन जो है देखने को मिलता है। बात करें इसके बिजाई के समय की तो आप इसको जो है अगेती बिजाई करेंगे तो बहुत बढ़िया रहेगा, लेकिन आप इसकी समय पर बिजाई भी कर सकते हैं। पिछेती बिजाई के लिए इस वैरायटी का उपयोग ना करें। अगेती बिजाई के लिए अगर करेंगे तो काफ़ी अच्छे रिजल्ट जो है इसके देखने को मिलेंगे। अब बीमारी की बात कर लेते हैं कि आखिर कौन कौन सी बीमारियों के प्रति ये सहनशील है। तो मैं आपको बता दूं, ये जो वैरायटी है HD 2967, ये पीला और भूरा रतुआ के प्रति जो है बहुत ज़्यादा सहनशील है। यानी कि पीला और भूरा रतुआ की जो समस्या इसके अंदर जो है न के बराबर देखने को मिलती है। बहुत ही कम चांसेज हैं कि इसके अंदर ऐसी समस्या देखने को मिले, क्योंकि इसके प्रति जो है बहुत ज़्यादा सहनशील होती है। अगर बात करें इसकी कीमतों की तो इसकी जो इंडिया मार्ट पे आज के दिन जो कीमत दिखा रहा है, आज अठारह तारीख है, अठारह ग्यारह दो हज़ार इक्कीस, तो आज के दिन इसकी जो कीमत है एक हज़ार चालीस रुपये जो है प्रति बैग, यानी कि चालीस किलो की जो कीमत है एक हज़ार चालीस रुपये आज के दिन दिखा रहा है। आप अपने नज़दीकी मार्केट में पता कर सकते हैं कि आपको जो ये वैरायटी किस रेट पर मिल रही है। अगर ऑनलाइन से ज़्यादा भाव पर मिल रही है तो आप इंडिया मार्ट से इसको ऑर्डर कर सकते हैं, लेकिन अगर ठीक मिल रही है तो आप ले सकते हैं। और अगर आपने पिछले कुछ सालों में ये वैरायटी लगाई है या फिर गेहूं की और कोई वैरायटी लगाई है तो कमेंट करके उसका रिजल्ट ज़रूर बताएं, ताकि हमको पता चल सके और किसान भाइयों तक भी उसको साझा कर सकें। तो दोस्तों बस यही था HD 2967 के बारे में। मैं आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि और किसान भाइयों को इसकी जानकारी मिल सके। और साथ ही मैं कामना करता हूं कि आपका आज का दिन शुभ हो और वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।